नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश पाठक Shivani Astro चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि एक सीरीज चलाई है हमने from the very basic astrology से एडवांस ASTROLOGY तक, जिसे करीब 45 पार्ट हो चुके हैं, तो मैं उसी दशा में आगे बढ़ते हुए, उसी दिशा में आगे बढ़ते हुए दशा के बारे में बता रहा था आपको। लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि कौन से ग्रहों की दशा अनुकूल होती है, किन ग्रहों की दशा प्रतिकूल होती है। आज बताएंगे कि दशा के फल कैसे मिलते हैं और दशा किस किस प्रकार की होती है। तो ज्यादा समय वेस्ट न करते हुए मैं इसमें आपको बता देता हूं। इसके अंदर बहुत सिंपल तरीके से ऋषि पाराशर ने समझाया है, इसको समझना बहुत ही सिंपल है और कोई इसमें इसमें कहा है, श्रुताश बहुधा भेदा दशानाम च मया मुने फलम च कीदृशम तासाम कृपया में तदुच्यताम। यानी जो मैत्रेय हैं, मैत्रेय कौन है? मैत्रेय फल दीपिका के राइटर हैं, मंत्रेश्वर जो हैं, वही ऋषि पाराशर से बात कर रहे हैं। वो बोलते हैं, हे मुने, मैंने दशा के भेदों को सुना, अब इन दशाओं के फलों को भी कृपा करके बताइए। तो ऋषि पाराशर कहते हैं, साधारणम विशिष्टश्च दशानाम द्विविध फलम ग्रहाम च स्वभावेन स्थान स्थिति वशेन च। यानी वो बोलते हैं कि साधारण और विशिष्ट, साधारणम विशिष्टश्च, साधारण और विशिष्ट फल मिलते हैं दशा में। दो तरह के फल मिलते हैं, साधारण और विशिष्ट। ग्रहणाम च स्वभावेन, एक तो ग्रहों के स्वभाव के अनुसार, एक तो ग्रहों के स्वतंत्र कारकत्व के अनुसार, और दूसरा स्थान स्थिति वशेन च, एक ग्रहों की स्थिति के अनुसार, कहाँ बैठे हैं, कहाँ देख रहे हैं, किसके भाव के स्वामी हैं। ये इन्होंने बताना चाहा है इस श्लोक के अंदर कि साधारण और विशिष्ट दो प्रकार के फल दशा में मिलते हैं। एक वो फल जो ग्रहों के कारकत्वों के अनुसार होते हैं, एक वो फल जो ग्रहों की स्थिति के अनुसार होते हैं कि ग्रह कहाँ बैठा है, कहाँ देख रहा है और किस भाव का स्वामी है। फिर उन्होंने ये भी कहा है कि ग्रहों के फल जो होते हैं, ग्रह वीर्यानुसरीन फलम गेयम दशासु च आद्य देश कानगे खेटे दशारंभे फल वदेत दशा मध्य फलम वाच्यम मध्य देश काने खगे अंते फलम तृतीयस्थे व्यस्तम खेटे च वक्रगे। ये क्या बोलते हैं? ये ये बोलते हैं कि ग्रहों की दशा के फल जो होते हैं उनकी बल के अनुसार होते हैं। ग्रह वीर्यानुसारेण, यानी वीर्यानुसारेण मीन्स के बल के अनुसार, ग्रह के फल उनके बल के अनुसार होते हैं। आद्य द्रेष्कान के खेटे दशारंभे फल वदेत, प्रथम द्रेष्कान में जो ग्रह है हो, प्रथम द्रेष्कान आप समझते हैं, प्रथम द्रेष्कान जो जीरो से टेन डिग्री के बीच में ग्रह हो, उसका फल दशा के आरंभ में मिलता है। द्वितीय द्रेष्कान का फल दशा के मध्य में मिलता है, और जो तृतीय द्रेष्कान में हो, जो 20 से 30 डिग्री का ग्रह हो, उसका फल दशा के अंत में प्राप्त होता है। ये इन्होंने इसके अंदर कहने की कोशिश की है। और साथ में यह भी कहा है, यदि ग्रह वक्र हो जाए, ग्रह वक्री हो जाए, तो इसके विपरीत फल समझना, अर्थात जो ग्रह 20 से 30 डिग्री है उसका फल दशा के आरंभ में, जो ग्रह 10 से 20 डिग्री है उसका फल दशा के मध्य में, और जो ग्रह 0 से 10 डिग्री है उसका फल दशा के अंत में मिलता है। उसके बाद कहते हैं, उनका कहना है कि दशा आरंभ में, अगर जब भी दशा आरंभ होती है किसी ग्रह की, यदि दशा स्वामी लगन में हो, उच्च राशि में हो, स्व राशि में हो या मित्र राशि में हो, शुभ ग्रह से दृष्ट या युत हो, तो फल बहुत अच्छे मिलते हैं, दशा फल बहुत अच्छे फल मिलते हैं। और यदि वह ग्रह छठे, आठवें, बारहवें भाव में बैठा है, नीच राशि में है या शत्रु राशि में है, तो उसका अशुभ फल होता है। सिंपल उन्होंने फंडामेंटल है इसके अंदर कि दशा के फल अच्छे न मिलेंगे जब दशा स्वामी लगन में हो, केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, लाभ भाव में हो, उच्च राशि में हो, स्व राशि में हो या शुभ ग्रहों से दृष्ट हो या शुभ ग्रहों से युत हो, तो अच्छे फल मिलेंगे। और अगर वो छठे, आठवें, बारहवें भाव में चला गया और अशुभ ग्रहों से दृष्ट है, नीच राशि में हो गया, शत्रु राशि में हो गया, तो उसके फल अच्छे नहीं मिलेंगे। तो इसी चीज को उन्होंने समझाया है कि यदि लगन बलवान हो, अगर आपकी कुंडली में लगन बलवान है तो क्या होगा, तो आपका प्रभुत्व जगत में बढ़ेगा, आप हमेशा निरोगी रहेंगे। आपका अगर लगन कुंडली के अंदर बलवान है तो आपका प्रभुत्व जग में बढ़ेगा, आप हमेशा निरोगी रहेंगे। यदि आपका दूसरे भाव का स्वामी बलवान है तो क्या होगा, दूसरा भाव परिवार के लिए होता है तो, तो कुटुंब की वृद्धि होगी, उत्तम बेटियां प्राप्त हों। ये एक अलग इसके अंदर चीज दी हुई है कि द्वितीयेश की दशा में द्वितीयेश अगर बलवान हो तो उत्तम बेटियां प्राप्त होती हैं। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट, यानी बेटियों के मामले में जो कहा गया है, जो हम लोग सोचते हैं कि पहले जमाने में बेटों को ज्यादा महत्ता दी जाती थी, ऐसा नहीं है। द्वितीयेश बलवान होने से उत्तम बेटियों की प्राप्ति होती है, सुखपूर्वक भोजन मिलता है और वाणी के कारण आदमी धन उपार्जन करता है, क्योंकि वाणी अच्छी होती है, वाणी का भाव भी दूसरा भाव है। यदि तीसरा स्थान बलवान हो, तीसरे स्थान का स्वामी बलवान हो, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा हो, शुभ ग्रहों से दृष्ट हो, उच्च राशि में हो, तो क्या होगा, तो उसकी दशा में भाई बहन से प्रेम बढ़ता है, क्योंकि तीसरा स्थान जो है वो छोटे भाई बहन को दिखाता है, तो भाई बहन से प्रेम बढ़ता है, खुशखबरी सुनने को मिलती है और पराक्रम में वृद्धि होती है। अब यदि चतुर्थ भाव का स्वामी बलवान हो, वो कैसे बलवान होगा, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में हो, शुभ ग्रहों से दृष्ट हो, शुभ ग्रहों से युत हो, तो क्या होगा, तो उसकी जातक में बंधुओं का उपकार करता है, खेती काम में सफलता मिलती है, मन की शांति रहती है, सुखपूर्वक सहवास होता है और कन्वेंस का, प्रॉपर्टी का सबका लाभ होता है, क्योंकि चौथे भाव से हम यही देखते हैं, कन्वेंस, प्रॉपर्टी, मानसिक शांति, ये सब हम चौथे भाव से देखते हैं।
यदि पंचमेश बलवान हो, बलवान की डेफिनेशन मैंने आपको बताई दी है, तो उसकी महादशा में पुत्र की प्राप्ति होती है, हँसी खुशी जीवन व्यतीत होता है, राजाओं की कृपा प्राप्त होती है। राजाओं की कृपा प्राप्त होने का मतलब यह है कि पुराने जमाने में राजाओं की कृपा प्राप्त था, आज के जमाने में जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं उस कंपनी के मालिक से या उस कंपनी के सीईओ से आपको एक आइडेंटिटी मिलती है, एक रिकॉग्निशन मिलती है। यदि छठे भाव का स्वामी बलवान हो तो उसकी महादशा में जातक अपने साहस से शत्रुओं का सामना करता है। अगर कोई रोग हो तो रोग से लड़ने की शक्ति उसमें रहती है, उदार होता है, क्योंकि छठे भाव से हम क्या देखते हैं, रोग रिपु ऋण, तो रोग से लड़ने की शक्ति मिलेगी, शत्रु हंता होगा और ऋण उतारने की शक्ति उसको मिलेगी अगर छठे भाव का स्वामी बलवान हो। सातवें भाव का स्वामी यदि बलवान हो तो क्या होता है कि जातक नवीन वस्त्र धारण करता है, आभूषण प्राप्त करता है, उसका वैवाहिक जीवन सुखी रहता है, उसके शरीर में बल की वृद्धि होती है, उसके घर में शुभ कार्य होते हैं। अगर सातवें घर का स्वामी बलवान है और उसकी दशा आ गई। आठवें घर का स्वामी बलवान है और उसकी दशा आ गई तो आठवें भाव से हम देखते हैं कलह, पीड़ा, मृत्यु कारक कष्ट, ऐसी चीजें देखते हैं आठवें भाव से। लेकिन उसका स्वामी अगर बलवान है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा है, शुभ ग्रहों से दृष्ट है, उच्च की राशि में बैठा हुआ है, तो जातक अपने उन्नति से, जो किसी से कलह भी हो रही है तो उस कलह का अंत हो जाता है, रोग का अंत हो जाता है। यदि नौवें भाव का स्वामी बलवान हो, नवा भाव भाग्य भाव होता है, जिसे धर्म देखते हैं, भाग्य देखते हैं, पिता देखते हैं, तो नौवें भाव का स्वामी अगर बलवान हो तो जातक अपनी स्त्री, पुत्र और भाई बंधुओं के साथ निरंतर भाग्य और लक्ष्मी का अनुभव करता है, अर्थात अपने कुटुंबजनों के साथ ऐश्वर्य भोगता है। जातक भगवान की आराधना करता है और उसके भाग्य की वृद्धि होती है। यदि दशम भाव का स्वामी बलवान हो, दशम भाव का स्वामी यानी दशमेश बलवान हो, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा हो, शुभ ग्रहों से ग्रस्त हो, तो दशमेश की दशा में जिस भी कार्य को आप स्टार्ट करेंगे, जो भी कार्य आप स्टार्ट करते हैं उस कार्य की वृद्धि होती है, उस कार्य में आपको सफलता मिलती है, आपके प्रोफेशन में आपको प्रमोशन मिलता है, प्रोफेशन में आपको सक्सेस मिलती है और जातक का जीवन सुख में व्यतीत होता है। अब आते हैं कि ग्यारहवें भाव का स्वामी, ग्यारहवें भाव से हम लोग देखते हैं लाभ, बड़े भाई बहन, इनकम, ये हम ग्यारहवें भाव से देखते हैं। तो ग्यारहवें भाव का स्वामी अगर बलवान हो तो उसकी दशा में निरंतर ऐश्वर्य वृद्धि होती है, ऐश्वर्य बढ़ता जाता है। इसकी दशा में आपको लाभ होता है। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो आपको लाभ होगा, बंधुओं से आपका समागम होगा, इंटरनेशनल लेवल पे आपकी नेटवर्किंग बढ़ती है, सोशल नेटवर्किंग आपकी बढ़ती है अगर बारहवें ग्यारहवें भाव का स्वामी आपका बलवान है। इसी प्रकार अगर बारहवां भाव, बारहवां भाव होता है व्यय का भाव, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर का भाव, रोग का भाव, तो बारहवें भाव का स्वामी अगर बलवान हो, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा हो, शुभ ग्रहों से दृष्ट हो, शुभ ग्रहों से युत हो, तो, तो क्या होगा? तो उसकी महादशा में जातक व्यय तो करेगा लेकिन सज्जनों पे व्यय करेगा। अच्छा, बलवान व्यय होने से उसकी महादशा में व्यय तो होता है लेकिन सज्जनों पे व्यय होता है, गलत व्यय नहीं होता।
ये इसके अंदर सबसे बड़ी चीज होती है। तो ये ऊपर ये जो फल बताए गए हैं आपको, ये जही बताए गए हैं जब भावेश आपका बलवान है, उत्तम स्थान में बैठा है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा है, शुभ ग्रहों से दृष्ट है, शुभ ग्रहों से युत है, उच्च राशि में है, तो ये फल मिलते हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो इसके फल विपरीत मिलते हैं। वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।